एलो फ्रेंड्स आज हम बना जा रहे हैं आलू मेथी के पराठे बनाएंगे और उसमें धनिया बत्ता हरी मिर्च यह सब मिक्स करेंगे बारी काट लें सब्सक्राइब कि बच्छे खाना नहीं के खाते इसमें डालेंगे तो बच्चे नेंदे अच्छे अच्छे काफी अच्छे इन्हें किसी पी चीज के सांथ खा सकते हैं सौस चाह अब इसे बारी करके मिक्स कर लें आलू को मैस करें फिर उसमें आज यहां हमारे पास बारीक कटीवी सबजिया यह इसमें मिक्स कर लें हमने मेथी धनिया और हरी मिर्च इसमें डालिए हैं इननी इसमें अट करना है सब कोzahl करेंटverse यह inhib zod जो भी आप खाते हों मसाले हैं मतलब अपनी आपनी साथ यह है मिर्ची पाउडर हल्की सी हल्दी भी डाल दें और यह है नमक जितना आप जैसा खाते हैं वैसा मिक्स कर लें अब इससे अच्छे से मिक्स करने तो गाइस हमने फिलिंग तयार कर दिये देखिए फिलिंग अच्छे से तयार हो चुकी है और हमने डो भी तयार कर रखा है बस अब पराठे बनाना स्टार्ट करते हैं तो गाइस अब गैस कॉन कर दें चोटी चोटी दो लोईयां मनाएं हाटे की ऐसे बनाने से सटार्टा पढता नहीं और रोड़ए इसी तरीके से बनाता है दो रोटा है कि बहुत आसएं तरीकित बन जाता है कि दोनों रोटियों को बेल लें फिर उसके बार इसमें जो एक फीलिंग है इसे लाकर भर लें कि इससे बुखत ही इच्छा पराठा बनेगा बढ़िया उसे अच्छे तरीके से भर के कि इसे भरने के बाद ऐसे दूसरी रोटी से इसे लाक कर लें हलके हाथ से पराठा सीख रहा है तब तर दोनों या और बना लें पराठा सिक्के गोर्डन शिकोलर आगया है और उसमें हरारा पीरिंग होगा बाहरी में जरा रहा है कि इस पराठे को सोस के साथ चाय के साथ जैसे आपको पसंदे वैसे सब्जी के साथ दूद के साथ बच्चे जैसे खाना चाहिए खाएं लेकिन मानी यह बहुत ही स्वादिस्ट होता है और जो बच्चे सब्जी वगरा नहीं खाते हैं उनके गषरी सब्जी आइं इसमें इतना यम्मी सा नजर आ रहा है पराठा गाइस देखिए पराथे बन के तयार हैं इस पराथे को एक बार अपने आप घर पे लाएं ज़रूर ट्राइए यह बहुत ही सौडिस्ट है पराथे हमारे तयार हो चुके हैं मैं इस तरीके से खाती हूं देखिए कितना त्यारा सा दीख रहा है तोड़के भी दिखाती हूं आपको इस देखिए इसमें कितनी अच्छी फिलिंग धरी है मैंने बहुत ही स्वाजिस्ट हो गई खाने में आप उस बाइट राइए अगर यह वीडियो आपको पसंद आए लाइक करें सेयर करें और कमेंट करें धन्यवाद